Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूं उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल इस वक्त होंगे सिक्स स्टैंडर्ड में एंड सेवन स्टैंडर्ड में। जी हाँ दोस्तों, बाकी जो हमारे प्यारे स्टूडेंट्स हैं जो इस साल आठवीं में होंगे, नाइन्थ में होंगे, टेंथ में होंगे, इलेवेंथ में होंगे, ट्वेल्थ में होंगे, उन सभी के लिए सेम ऐसा ही वीडियोस मैंने सेपरेट सेपरेट बनाया हुआ है ताकि आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताया जा सके और आप लोग के एकेडमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू, यानी आपका जो पर्टिकुलर इस साल आप लोग जो पढ़ने वाले हो, चाहे वो आप आठवीं में पढ़ने वाले हो, नौवीं में, दसवीं में, ग्यारहवीं में, बारहवीं में पढ़ने वाले हो, ये सभी बच्चों को कुछ इंपॉर्टेंट लेसन्स यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट सीख मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूं, कैसे आपको अपना पूरा ईयर फॉलो करना है और क्या मेरा सिंपल एडवाइस है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। ये सभी के ऊपर कई सारे वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं रिस्पेक्टिवली स्टैंडर्ड वाइज, जाके देख लेना, आपको वीडियोस मिल जाएंगी, बहुत बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। लेकिन आज का जो ये वीडियो है ये स्पेशली होने वाला है सिक्स्थ एंड सेवन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए जो हमारे इस साल, अ, छठी और सातवीं की पढ़ाई करने वाले हैं। ठीक है, तो ये वीडियो में हम कुछ ऐसी बातों के बारे में बात करेंगे जो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ऐसे कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो नहीं सोचते कि उनको आगे क्या करना चाहिए, कैसे अपनी पढ़ाई की शुरुआत करनी चाहिए, कैसे सब्जेक्ट्स में ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि हर सब्जेक्ट्स आपके अलग-अलग होते हैं और हर सब्जेक्ट्स में कुछ अलग तरीके का स्ट्रैटेजी भी अप्लाई करना होता है। तो what strategy you should apply on every subject, ये सभी बातें भी हम डिस्कस करेंगे ये वीडियो के अंदर। तो बस आपको एक ही काम करना है कि ये वीडियो को एंड तक देख लेना है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहली बात दोस्तों, जो सिक्स एंड सेवन स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स हैं, ये दोनों को मैं सा-, साथ में क्यों ले रहा हूं, मैं अलग-अलग भी बना सकता था, बट दोनों को देखा जाए तो दोनों का जो बेसिक्स है वो ऑलमोस्ट सेम है। क्यों, मैं बताऊंगा, देखो ध्यान से। तो सबसे पहले मैं एक आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं, होप करता हूं कि आप सभी के जो रिजल्ट्स आए होंगे, यानी कि अगर जो इस साल सिक्स्थ में होगा वो फिफ्थ पास करके आया होगा, करेक्ट है, और जो इस साल सेवेंथ में होगा वो सिक्स स्टैंडर्ड को पास करके आया होगा। तो प्लीज मुझे आप लोग बता देना कि आप लोगों के रिजल्ट्स कैसे आए। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आपके बहुत अच्छी तरीके से आए होंगे। हमने वैसे सिक्स स्टैंडर्ड को, सेवन स्टैंडर्ड को पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप सभी के अच्छे मार्क्स आए होंगे। तो प्लीज मुझे जो भी बच्चे इस वक्त सिक्स्थ और सेवेंथ स्टैंडर्ड में हैं, तो आप लोग का कितना कितना परसेंटेज आया है फिफ्थ और सिक्स्थ के अंदर, ये मुझे जरूर से कमेंट करके बताएं, क्योंकि यार कमेंट जब करोगे आपका स्टैंडर्ड मुझे कमेंट करना, जैसे आप पांचवी में तो पांचवी और कितने परसेंटेज आए, let's suppose आपको 90% आए तो fifth standard 90%, six standard 95%, ऐसा कमेंट करके दिखाना। तो फिफ्थ सिक्स सेवन एट जो भी स्टैंडर्ड में आप लोग हो इस वक्त ये वीडियो देख रहे हो, तो हमें जरूर से कमेंट करके बताएं, हमें सर्वे करने में भी आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी के रिजल्ट अच्छे आए होंगे, जरूर से कॉमेंट करके हमें बता देना। लेकिन एक चीज यहां पे जो मैं बताने वाला हूं, जो मुद्दे की बात यहां पे है कि अगर आप एक पांचवी या फिर, अ, जो मतलब फिफ्थ पास करके जो सिक्स स्टैंडर्ड में अगर आप आए हो, अगर आप एक सिक्स स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स हैं ना दोस्तों, तो आपको एक चीज जो फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि ये आप एक चीज समझते हो कि आप फिफ्थ को पास करके आए हो, तो आप जो फिफ्थ स्टैंडर्ड में आपने जो पढ़ाई की थी, अब फिफ्थ स्टैंडर्ड में आप नोटिस करोगे तो आपके सब्जेक्ट्स क्या आते हैं। फिफ्थ स्टैंडर्ड में आपके सब्जेक्ट्स थे E V S one, E V S two, ठीक है, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट्स था, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट्स थे, लैंग्वेजेस इंग्लिश हिंदी मराठी जो भी था आपका, वो जो सब्जेक्ट्स थे। लेकिन यहां पे जब आप फिफ्थ स्टैंडर्ड से जब सिक्स स्टैंडर्ड में आ चुके हो ना, तो आप अगर अपना बुक उठा के देखोगे, अगर आपने बुक खरीद लिया होगा तो आपको आइडिया मिल जाएगा। जब आप बुक उठा के देखोगे तो आपको एक चीज का रियलाइजेशन होगा कि यहां पे आपका पूरा का पूरा सिलेबस भी चेंज हुआ है, यहां पे आपके सब्जेक्ट्स भी चेंज हुए हैं, और ऑल जो है ना, जो पैटर्न होता है, जो तरीका होता है पढ़ने का, वो भी आपका चेंज हो रहा है। और एक और चीज़ यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हो सकता है कुछ स्टूडेंट ऐसे हो जो थोड़े बड़े स्टैंडर्ड के हो, जैसे कि कोई सातवीं का होगा, आठवीं का होगा, नौवीं दसवीं का होगा, तो अगर आप ये वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो मेरी बात अपने छोटे भाई बहन तक या फिर आपके जो रिलेटिव्स होंगे, फ्रेंड सर्कल होंगे, वहां तक पहुंचा देना, क्योंकि हो सकता है जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये बहुत छोटे स्टैंडर्ड के लिए बना रहा हूँ और मेरी बात वहां तक ना पहुंचे। तो प्लीज ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है हमारे प्यारे बच्चों, जो आप लोग बड़े स्टैंडर्ड में हो, तो आपके भी अगर कोई छोटे भाई बहन होंगे तो उनको ये वीडियो जरूर दिखाना। और अगर कोई ये वीडियो पेरेंट्स देख रहा है तो मैं उनसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि यार हम आपके लिए बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। हम ये समझते हैं कि हर छोटे से छोटा बच्चा और बड़े से बड़ा बच्चा एक ही प्लेटफॉर्म पे अच्छी तरीके से पढ़ाई करे। That's why we are taking our efforts. हम मेहनत कर रहे हैं कि आप सभी के बच्चों को हम लोग लाइक, अ, सिक्स स्टैंडर्ड से लेके अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक इस प्लेटफॉर्म पे दिया जाए। और जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि हम छोटे बच्चों के बारे में, यानी पांचवी और उसके बिलो के बच्चों के बारे में भी सोचने वाले हैं, तो डेफिनेटली एक धमाका होगा, एक बहुत अच्छा सरप्राइज आने वाला है कुछ ही दिनों के अंदर। थोड़ा थोड़ा सा इंतजार और, और जो मैंने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए भी बोला था कि आप लोग के लिए एक सरप्राइज है और आप लोग के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ आने वाली है, तो वो मैं जरूर से दूंगा। कुछ दिन और बचा है दोस्तों, ऑलमोस्ट काम चल रहा है और वो काम होने भी वाला है। जैसे होगा ऑफिशियल अनाउंसमेंट करूंगा। लेकिन प्लीज़ आप सभी स्टूडेंट्स और आप सभी पेरेंट्स अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो बस आप लोग अपने रिस्पेक्टिवली जो भी फ्रेंड सर्कल है या फिर ग्रुप्स है, रिलेटिव्स है, उन तक हमारे वीडियो साइमल्टेनियसली पहुंचाते रहो ताकि उन तक भी हमारी बात पहुंच सके। ठीक है, तो यहां पे मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि मैं बहुत छोटे स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूं, सिक्स स्टैंडर्ड की, जो फिफ्थ पास करके आया है, तो उनको तो ये भी पता नहीं होगा कि मेरा सिलेबस है क्या। उनको जो पढ़ाया जाता है स्कूल में या फिर वो ट्यूशन कहीं पर पढ़ने जाते हैं, उनको जो बताया जाता है वो चुपचाप पढ़ लेते हैं। लेकिन अभी आपकी मेंटालिटी को चेंज करना है, हमें यह नहीं करना है कि स्पून फीडिंग करवा रहे हैं हर चीज में या चम्मच से खिलाने वाला बच्चा नहीं है। उस बच्चे को काबिल बनाना है कि वो खुद क्रिटिकल थिंकिंग कर सके, उसको इतना काबिल बनाना है कि कम उम्र में उसके पास ज्यादा टैलेंट आए और वो दसवीं नौवीं तक पहुंचते पहुंचते ना बड़ा ड्रीम देखे। जैसे लोग फर्स्ट ईयर में आ जाते हैं, ट्वेल्थ वगैरह पास करने के बाद कुछ बड़ा ड्रीम देखते हैं, मुझे जे डबल ई देना है या फिर आई आई टीज़ में जाना है, मुझे नीट देना है, मुझे लाइक मेडिकल में जाना है, ये सब चीज़ ना बड़े होने के बाद सोचते हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि हमारे छोटे से छोटे बच्चे आठवीं नौवीं तक आते आते ना उनका मेंटालिटी इतना मेच्योर हो जाए ना कि वो वहीं से सोचने लगे और उधर से ही मेहनत अगर करना उन्होंने शुरू किया तो डेफिनेटली ना ये जो आईआईटी नाम का जो बड़े बड़े मतलब बोलते हैं ना डरा के रखते हैं और इतना फीस वसूली करने का काम करते हैं ना, वो नहीं होगा। ठीक है ना, तो ये चीज़ मैं बार बार अगेन बोलूंगा और हम आगे चीज़ें उसके ऊपर मेहनत करेंगे। ठीक है, तो ये जरूर से होगा। रही बात सेवन स्टैंडर्ड की, तो जो बच्चा सिक्स स्टैंडर्ड को पास करके सेवन स्टैंडर्ड में आ गया है, यानी कि आप सेवन स्टैंडर्ड में पहुंच चुका है, तो मैं आपको बता दूं आपका जो सब्जेक्ट है वो तो वही रहने वाला है, यानी कि जो आपने सिक्स स्टैंडर्ड में पढ़ाई की थी साइंस था, मैथ्स था, हिस्ट्री था, सिविक्स था और ज्योग्राफी था, और लैंग्वेजेस अलग थे। तो वो जो सब्जेक्ट्स हैं वो वही रहने वाले हैं, सब्जेक्ट्स चेंज नहीं होंगे। लेकिन चेंज क्या होगा, आपका पूरा का पूरा सिलेबस चेंज हो जाएगा, क्योंकि अभी आप सिक्स्थ में आ गए, सॉरी सेवेंथ में आ गए। सिक्स स्टैंडर्ड में आपने जो साइंस पढ़ा था, जैसे कि लिविंग ऑर्गेनिज्म का चैप्टर पढ़ा था आपने, पोल्यूशन का चैप्टर, डिजास्टर मैनेजमेंट का चैप्टर, ऐसे कई सारे चैप्टर सिक्स स्टैंडर्ड वालों को हमने पूरा पूरा साइंस पढ़ा रखा है, जाके आप देख सकते हो वीडियोस अगर आपको रिवाइज करना है तो। लेकिन आप सेवंथ में आ गए, अब सेवंथ में आपको बहुत अलग चीज पढ़ना है, क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या होता है ये पढ़ना है, मतलब और ज्यादा एडवांस लेवल पर आपको साइंस पढ़ना है। मैथ्स की बात करें थोड़ा सा और ज्यादा एडवांस लेवल पे पढ़ना है। तो ये सभी चीज चेंज होगा, ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे, उम्मीद कर रहा हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। अब तो इसमें एक चीज आपको क्या समझ में आ रहा है, इससे सबसे पहला चीज जो हमें समझ में आता है जो कि है दोस्तों कि अपग्रेड योरसेल्फ। मैं ये बार बार हमेशा हर स्टूडेंट को बोलता हूं, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। क्यों? क्योंकि हमेशा अपनी जिंदगी में हमें अपग्रेड करते रहना चाहिए कि अगर कोई इंसान अपग्रेड ना करे और जैसा वो बचपन में था वैसे ही लाइक जवानी में या फिर बुढ़ापे तक रहेगा तो शायद वो ग्रो नहीं कर पाएगा लाइफ में। We have to upgrade our self time to time. हाँ, पॉसिबल होना भी जरूरी है, उसके लिए मेहनत करना जरूरी है। तो आप लोग अगर पांचवी से छठी में आ गए, छठी से सातवीं में आ गए, तो आपको अभी अपग्रेड करना है, आपकी मेंटालिटी को अपग्रेड करना है, क्योंकि अब आपका सिलेबस चेंज हो रहा है, सब्जेक्ट वास्ट हो रहे हैं, सिलेबस वास्ट हो रहा है, ज़्यादा ज़्यादा पढ़ना है अभी। तो आपका माइंडसेट में भी वही चीज़ चलना चाहिए कि अब मुझे जोर से और ज़्यादा देर तक पढ़ाई करना है, यानी कि आपको सबसे पहले अपग्रेड करना है अपने आप को। अब यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट ये भी हो जाएगा कि आपको थोड़ा कंसेप्ट भी बहुत जरूरी हो जाएगा, क्योंकि पहले के लोग यानी कि जो पांचवी के लोग होते हैं ना, उनको मतलब क्या नॉलेज है, दुनियादारी कुछ मालूम ही नहीं है। पांचवी का बच्चा मतलब छोटा बच्चा, ठीक है ना, उनको जो बोल दिया जाए पढ़ लेंगे। लेकिन आप लोग को कंसेप्चुअल नॉलेज यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मैं कोई दसवीं का स्टूडेंट अगर ये वीडियो देख रहा है, उसको मैं कुछ पांचवी की चीज पूछ दूं तो शायद वो नहीं बता पाएगा। क्यों? क्योंकि वो पांचवी में उसने जब पढ़ाई की थी वो सिर्फ पढ़ने के लिए पढ़ाई की थी कि यार ये चीज़ है, उसको बस रट्टा मारना है, साइंस ईवीएस है या फिर हिस्ट्री है या फिर जो भी चीज़ है उसको बस रट्टा मारना है और रट्टा मार के एग्जाम में लिख के आना है, क्योंकि सिलेबस भी छोटा होता है, ऑलमोस्ट जितना भी जो रट्टा मार लोगे वही चीज़ आने वाला है, आप करके आ जाओगे। लेकिन यहाँ पे मैं आपको क्या बता रहा हूँ, कंसेप्चुअल नॉलेज जो हम हमेशा हम अपने वीडियोस के थ्रू पहुंचाने की कोशिश करते हैं हर बच्चों तक, ठीक है। आप हमारे जितने भी वीडियोस देखोगे हमारा सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू होता है, लेकिन उसके अंदर ज़्यादा डीप में हम जाते हैं और ताकि अच्छे से कंसेप्ट समझा सके, क्योंकि एक बार बच्चा अगर कंसेप्ट समझ लेता है, सीख लेता है कि उस चीज़ का मतलब क्या है, तो उसको लाइफ टाइम तक याद रहता है। करेक्ट है? तो यही चीज हमारा फोकस रहता है और इसीलिए मैं हमारे हर बच्चों को, छोटे से छोटे बच्चों को, बड़े से बड़े बच्चों को यही बोलता हूं, कंसेप्चुअल नॉलेज के ऊपर ज्यादा फोकस करो। और हमारे वीडियोस जब आप देखोगे तो हमारे वीडियोस के अंदर सब कंसेप्चुअल नॉलेज ही आपको मिलेगा। तो छठी की एग्जांपल बात करें, सिक्स स्टैंडर्ड की अगर मैं बात करूं, जैसे ईवीएस आपका था तो ईवीएस आपका क्या बन गया है अभी, साइंस बन गया है, तो आपको उसके हिसाब से पढ़ाई करना है। मैथ्स अपग्रेड हो चुका है, मैथ्स वही है लेकिन थोड़ा अपग्रेड हो चुका है, अब ज्यादा थोड़ा फॉर्मूला बढ़ेगा, मेथड्स बढ़ेंगे, लंबे होंगे, ये सभी चीज आपको करना है। सेवन स्टैंडर्ड की बात करूं, जो सेवन स्टैंडर्ड में आ चुके हैं, तो आपका साइंस जो है वो सेम है, लेकिन सिलेबस आपका कंप्लीट चेंज हो गया है, ठीक है ना, थोड़ा वास्ट भी हो गया, थोड़ा बड़ा हो चुका है। अब आपको छोटे छोटे चैप्टर्स नहीं, अब थोड़े बड़े बड़े चैप्टर्स देखने मिलेंगे, ठीक है। मैथ्स का कंसेप्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि पहले कैसा था कि मैथ्स आप पढ़ते थे सीधा और फॉर्मूला याद कर लिया, क्वेश्चंस को याद कर लिया, वही आ गया एग्जाम में लिख दिया। लेकिन अभी एग्जाम्पल्स बहुत लंबे लंबे हो जाएंगे, एक एक टाइप के एग्जाम्पल्स आपको पच्चीस पच्चीस तीस तीस एग्जाम्पल्स दिखेंगे। चलो ये बहुत ज्यादा हो गया, लेकिन पांच से दस एग्जाम्पल दिखेंगे आपको हर एक टॉपिक के, तो आपको हर एक एग्जाम्पल को सॉल्व करने आना चाहिए। वो कैसे आएगा, जब आपका कंसेप्चुअल नॉलेज और फॉर्मूला सब क्लियर होगा तब आ जाएगा, ठीक है। तो उसका टेंशन मत लेना, हमारे वीडियोस में आप सब सीख जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगा कि जितना हो सके उतना ज्यादा स्टडी करो, स्टडी मोर, स्टार्ट अर्ली, यानी अभी से शुरुआत कर दो। अभी बहुत, अ, बोल सकते हैं ना अर्ली स्टेज है, मतलब अभी जस्ट आपके स्कूल्स खुल रहे होंगे, ठीक है। अभी का जो टाइम चल रहा है लगभग जून का टाइम चल रहा है, तो स्कूल्स आपके रीओपन हो रहे होंगे। लेकिन बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ना, अरे यार आराम से पढ़ेंगे ना, अभी तो क्या है, अभी तो शुरुआत हुआ है, स्कूल खुला है, मजा करते हैं। मजा करो, डेफिनेटली करो, कोई ताकत नहीं आपको रोक सकती मजा करने के लिए। लेकिन जब भी वक्त मिले दिन में एटलीस्ट एक से दो घंटा पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि अगर आपने धीरे-धीरे पढ़ाई करना स्टार्ट कर दिया ना, तो जब एग्जाम्स नजदीक आएंगे, यूनिट टेस्ट नजदीक आएंगे, तो आपको बहुत सारी चीज़ पहले से ही पता रहेगी, बहुत सारी चीज़ आपने पहले ही पढ़ रखा रहेगा, तो आपको वो टाइम पे बहुत ईजी लगेगा और कोई बोझ नहीं लगेगा, कोई बर्डन नहीं लगेगा। तो इसलिए स्टार्ट अर्ली। और हमारे चैनल के थ्रू पढ़ना चाहते हो तो हमारे चैनल पे all the videos of six standard, पूरा entire syllabus, seven standard, eight, nine, tenth, eleven, twelfth standard, हर चीज़ प्रेजेंट है। बस अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को, अपने छोटे भाई बहन, अपने बड़े भाई बहन, अपने बड़े दोस्तों, अपने छोटे दोस्तों, हर एक को ये वीडियोस पहुंचा देना, शेयर कर देना। और ये वीडियोस जब शेयर करोगे ना, तो इवन अगर कोई पेरेंट्स देख रहे हैं तो यहाँ से मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी, अगर आपको पता चलता है कि ये वीडियोस है और हमारे बच्चों के लिए या फिर, आ, कोई भी स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो अपने फ्रेंड सर्कल्स में आप शेयर कर सकते हो, क्योंकि उनके भी बच्चे होंगे तो वो पढ़ सकेंगे इस वीडियो के थ्रू और कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर सकेंगे। तो please share to everyone. And यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं बता रहा हूँ, जैसे कि एक सब्जेक्ट है साइंस, मैथ्स, एसएसटी और लैंग्वेज, ये टोटल चार सब्जेक्ट्स हो गए। अभी मैं सिक्स स्टैंडर्ड और सेवन स्टैंडर्ड की मैं बात कर रहा हूँ। तो साइंस भी है, मैथ्स भी है, सोशल स्टडीज में हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी आ जाएगा और लैंग्वेजेस आ जाएंगे इंग्लिश, हिंदी, मराठी, ठीक है। तो हमेशा टारगेट क्या करना, नाइंटी परसेंट लाना है आपको। कोई छोटा बच्चा अगर उसने कभी लाइफ में नाइंटी परसेंट का शक्ल भी नहीं देखा है, हमेशा वो साठ परसेंट लाता है, सत्तर परसेंट लाता है, फिर पचास साठ परसेंट ही लाता है। तो यार इस बार मैं पॉसिबल करके दिखाऊंगा कि आपको नाइंटी परसेंट आएंगे। बस जो मैं बोल रहा हूं उसको अभी से फॉलो करना शुरू करो, हमारे वीडियोस देख के कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो और खुद का थोड़ा सा सेल्फ स्टडी लगेगा। जो चीज आप सीख के जा रहे हो उसको याद भी करना पड़ेगा आप घर पे जाके। तो वो चीज अगर आप कर लोगे, नाइंटी परसेंट का जो आप ड्रीम देखोगे, हो सकता है नाइंटी का नाइंटी फाइव आ जाए, ठीक है, हो सकता है नाइंटी, नाइंटी का लगभग एटी फाइव आ जाए, पांच परसेंट ऊपर नीचे होता है। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर बच्चा अच्छे से पढ़ाई किए तो एटी, एटी फाइव परसेंट उसके कहीं नहीं जाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से रिजल्ट आ सकेंगे। बस इतना ही मैं बोलना चाहूंगा, you can do it, आप कर सकते हो और आपके अंदर विश्वास रखो और आप अपने पेरेंट्स को भी प्राउड फील करवा सकते हो। और अगर कोई पेरेंट्स वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने बच्चों को भी प्राउड फील करवा सकते हो, क्योंकि अगर आपने सही गाइडेंस उनको दे दिया तो हो सकता है उनका जो बोलते हैं ना कैपेबिलिटी है वो आपको भी नहीं पता होगा। अगर वो वीडियोस देख लेते हैं, सही गाइडेंस उनको मिल जाता है, तो हो सकता है उनकी कैपेबिलिटी से कहीं ज़्यादा गुना वो लोग परफॉर्म करेंगे और अच्छे से अच्छा रिजल्ट और मार्क्स लेकर आ जाएंगे, ठीक है। तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। All the very best to all my dear students, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करना, इतना ही बोलना चाहूंगा इस वीडियो के थ्रू। उम्मीद करता हूं कि ये मेरा मैसेज जो मैंने बनाने की कोशिश की है इस वीडियो के थ्रू वो पहुंच पा रहा है स्टूडेंट्स तक भी और पेरेंट्स तक भी। तो प्लीज़, अ, मुझे कॉमेंट करके जरूर से बताइएगा कि आप लोग के क्या, अ, डाउट्स है या फिर आप कुछ बातें करना चाहते हैं, कुछ राय देना चाहते हैं, सजेशंस देना चाहते हैं, तो प्लीज़ हमें आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो इतना ही है। वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, ठीक है दोस्तों। फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.